Hello friends, welcome back to mansistudychannel. दोस्तों आज है 18 फरवरी 2024 और 18 फरवरी 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप Current Affairs में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में कहां पर अंतर्राष्ट्रीय समावेशन गठबंधन सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है? Where was the International Collective Alliance Conference 2024 organized recently? First option है डरबन दक्षिण अफ्रीका में, सेकेंड ऑप्शन है रियाद यूएई में, थर्ड ऑप्शन है पर्थ ऑस्ट्रेलिया में, या फोर्थ ऑप्शन है नई दिल्ली भारत में। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी नई दिल्ली भारत में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय समावेशन गठबंधन सम्मेलन इंटरनेशनल इंक्लूजन एलियंस कॉन्फ्रेंस 2024 का आयोजन इंडियन हैबिटेट सेंटर नई दिल्ली में हुआ है। यह 15 फरवरी 2024 को हुआ है। इसका उद्देश्य वित्तीय समावेशन, सामाजिक समावेशन और जमीनी स्तर समा-, संसाधनों और अवसरों तक समान पहुंच को बढ़ावा देना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पीएम मोदी की यात्रा के दौरान भारत और यूएई के बीच समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। Agreement sign between India and UAE during PM Modi visit. First option है 10, सेकंड ऑप्शन है 9, थर्ड ऑप्शन है 8 या फोर्थ ऑप्शन है 5। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, पीएम मोदी की यात्रा के दौरान भारत और यूएई के बीच कितने समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, दस समझौते पर। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। पीएम मोदी की यात्रा के दौरान यूएई और भारत ने सहयोग के लिए 10 समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसमें दोनों देशों के इलेक्ट्रिकल इंटरकनेक्शन, व्यापार के क्षेत्र में सहयोग, भारत मध्य पूर्व आर्थिक गलियारे, भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच सरकारी ढांचा समझौता, डिजिटल अवसंरचना परियोजना, द्विपक्षीय निवेश संधि, हेरिटेज और म्यूजियम, राष्ट्रीय अभिलेखागार के बीच सहयोग प्रोटोकॉल, त्वरित भुगतान प्लेटफॉर्म को आपस में जोड़ने और घरेलू डेबिट और क्रेडिट कार्डों को आपस में जोड़ने पर समझौते हुए। देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार पैंसठ अरब अमेरिकी डॉलर तक पहुँच गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किसने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का अनावरण किया है? Who recently unveiled PM Surya Ghar free electricity scheme? First option है नरेंद्र मोदी ने, सेकेंड ऑप्शन है द्रौपदी मुर्मू जी ने, थर्ड ऑप्शन है जगदीप धनखड़ जी ने, या फोर्थ ऑप्शन है अमित शाह जी ने। बताइएगा फ्रेंड्स, हाल ही में किसने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का अनावरण किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A, Narendra Modi ji ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना शुरू की। इस परियोजना का लक्ष्य हर महीने 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्रदान करके एक करोड़ घरों को रोशन करना है। इस परियोजना में पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश होगा। ये योजना प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना से मिलती जुलती है। संभव है कि उसी योजना का नाम बदल गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आईसीएआई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who was recently appointed as the new chairman of ICAI? First option है संजीव खन्ना जी को, सेकेंड ऑप्शन है धीरज सिंह ठाकुर जी को, थर्ड ऑप्शन है रंजीत कुमार अग्रवाल जी को, या फोर्थ ऑप्शन है चरणजोत सिंह नंदा जी को।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाल ही में आईसीआई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Ranjit Kumar Agarwal ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। Ranjit Kumar Agarwal institute of charter accounts of India के नए अध्यक्ष बने। साथ ही चरणजोत सिंह नंदा को आईसीएआई का उपाध्यक्ष चुना गया। इनका कार्यकाल 2024 से 2025 के लिए है। आईसीएआई को चार्टर अकाउंटेंट अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित किया गया है। ये दुनिया में सबसे बड़े पेशेवर अकाउंटेंसी निकायों में से एक है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में नीति आयोग ने बंजर भूमि को बदलने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? Which portal was recently launched by NITI Aayog to transform barren land? First option है हरित, सेकंड ऑप्शन है ग्रो, थर्ड ऑप्शन है हरियाली या फोर्थ ऑप्शन है ग्रीन। बताइएगा फ्रेंड्स, हाल ही में नीति आयोग ने बंजर भूमि को बदलने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, grow portal. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। नीति आयोग ने बंजर भूमि की हरियाली और बहाली के लिए ग्रो पोर्टल लॉन्च किया। इसका लक्ष्य पूरे भारत में पर्यावरण संरक्षण और टिकाऊ भूमि उपयोग में प्रयासों को बढ़ावा देना है। इसमें भारत के सभी जिलों में कृषि वानिकी की क्षमता का मूल्यांकन करने के लिए रिमोट सेंसिंग और जीआईसी प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया जाएगा। ग्रो पहल 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर खराब भूमि को बहाल करने और 2.5 से 3 बिलियन टन CO2 के बराबर अतिरिक्त कार्बन सिंक बनाने की राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं के अनुरूप है। नीति आयोग की स्थापना दोस्तों 1 जनवरी 2015 को हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम हैं और उपाध्यक्ष सुमन के बेरी जी हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवाओं को ब्याज मुक्त ऋण देने के लिए स्वयं नामक योजना का शुभारंभ किया? Recently which state government launched a scheme called Swayam to provide interest free loans to the youth. First option है तेलंगाना, सेकेंड ऑप्शन है तमिलनाडु, थर्ड ऑप्शन है छत्तीसगढ़ या फोर्थ ऑप्शन है उड़ीसा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, उड़ीसा राज्य सरकार ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। उड़ीसा सरकार ने युवाओं को ब्याज मुक्त लोन देने के लिए स्वयं योजना शुरू की। उड़ीसा सरकार ने स्वयं योजना के तहत राज्य के युवाओं को एक लाख रुपए तक ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करने का निर्णय लिया है। यह योजना 18 से 35 वर्ष के आयु वर्ग के एक लाख पात्र ग्रामीण और शहरी युवाओं को ऋण प्रदान करेगी। योजना की लागत है छह सौ बहत्तर करोड़ रुपए। कब तक लागू होगा ये? दो साल तक लागू होने वाला है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, फरवरी 2024 में किस देश ने अपतटीय तेल रिसाव के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? Which country declared a national emergency after the offshore oil spill in February 2024? First option है त्रिनिदाद और टोबैगो, सेकेंड ऑप्शन है वेनेजुएला, थर्ड ऑप्शन है बारबाडोस या फोर्थ ऑप्शन है गयाना। बताइएगा दोस्तों, फरवरी 2024 में किस देश ने अपतटीय तेल रिसाव के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, त्रिनिदाद और टोबैगो ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। त्रिनिदाद और टोबैगो ने अपतटीय तेल रिसाव के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है। टोबैगो के पास रेक पलते हुए जहाज से निकले रिसाव से समुद्र तट पर बड़े पैमाने पर पर्यावरणीय क्षति हुई है, जिससे देश की अर्थव्यवस्था विशेष रूप से इसके पर्यटन क्षेत्र पर प्रभाव के बारे में चिंताएं बढ़ गई हैं। त्रिनिदाद और टोबैगो एक दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप का देश है। त्रिनिदाद और टोबैगो की राजधानी पोर्ट ऑफ स्पेन है और इसके प्रधानमंत्री कैथ राउली हैं। मुद्रा यहाँ की त्रिनिदाद एंड टोबैगो डॉलर है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस देश ने एआई पावर्ड सड़क सुरक्षा के लिए नौवीं गवर्नमेंट पुरस्कार जीता है? Which country recently won the ninth government award for AI powered road safety? First option है भारत, सेकंड ऑप्शन है नीदरलैंड, थर्ड ऑप्शन है जर्मनी या फोर्थ ऑप्शन है फिनलैंड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाल ही में किस देश ने एआई पावर्ड सड़क सुरक्षा के लिए नौवीं गवर्नमेंट पुरस्कार जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, भारत देश ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत ने एआई पावर सड़क सुरक्षा के लिए नौवीं गवर्नमेंट पुरस्कार जीता। भारत ने विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित सरकारी सेवाओं में अपनी अग्रणी प्रयासों के लिए प्रतिष्ठित नौवां गवर्नमेंट पुरस्कार हासिल किया है। I R A S T E का लक्ष्य सड़क सुरक्षा इंजीनियरिंग में फोर्स मल्टीप्लायर के रूप में एआई का लाभ उठाकर सड़क सुरक्षा की फिर से कल्पना करना है। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने सितंबर 2021 में I R A S T E नाम परियोजना लॉन्च की थी। I R A S T का फुल फॉर्म है दोस्तों intelligent solution for road safety through technology and engineering. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, हाल ही में निम्न में से किस राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का नाम बदल गया है? Which of the following national film award was renamed recently? First option है इंदिरा गांधी पुरस्कार, सेकेंड ऑप्शन है राष्ट्रीय एकता पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार, थर्ड ऑप्शन है उपर्युक्त दोनों, या फोर्थ ऑप्शन है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, उपर्युक्त दोनों। इंदिरा गांधी पुरस्कार और राष्ट्रीय एकता पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार, इन दोनों का नाम चेंज हो गया है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार श्रेणी से इंदिरा गांधी नरगिस दत्त के नाम हटाए गए हैं। सर्वश्रेष्ठ डेब्यू फिल्म के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार और राष्ट्रीय एकता पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार का नाम बदल दिया गया है।
इस पुरस्कारों से दोनों का नाम हटा दिया गया है। साथ ही दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के लिए नगद पुरस्कार को 10 लाख रुपए से बढ़ाकर 15 लाख रुपए तक कर दिया गया है। इसके अलावा विभिन्न श्रेणियों में स्वर्ण कमल पुरस्कारों के लिए पुरस्कार राशि बढ़ाकर 3 लाख रुपए और रजत कमल विजेताओं के लिए 2 लाख रुपए कर दी गई है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जनवरी 2024 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार किसने जीता है? Who won the ICC player of the month award for January 2024? First option है शामर जोसेफ एंड एमी हंटर ने, सेकेंड ऑप्शन है विराट कोहली एंड निदा डार ने, थर्ड ऑप्शन है Harry Brook and Ashleigh Gardner ने, या फोर्थ ऑप्शन है पैट कमिंस एंड दीप्ति शर्मा ने। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Shamar Joseph and Amy Hunter ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। शामर जोसेफ और एमी हंटर जनवरी 2024 के लिए प्लेयर आईसीसी के ऑफ द मंथ अवार्ड विजेता चुने गए हैं। वेस्टइंडीज के तेज गेंदबाज Shamar Joseph ICC player of the month award जीतने वाले वेस्टइंडीज के पहले पुरुष खिलाड़ी बन गए। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपनी पहली ही गेंद पर इन्होंने स्टीव स्मिथ का विकेट लिया था। एमी हंटर आयरलैंड की आक्रामक युवा महिला बल्लेबाज हैं। आईसीसी 1909 में इसका गठन हुआ था। अध्यक्ष इसके हैं ग्रेग बार्कले, सीईओ हैं ज्योफ अलार्डिस और मुख्यालय कहाँ है? दुबई में। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट की नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर एग्जाम के नज़रिए से क्लास हेल्पफुल लगी हो दोस्तों और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।